Hey guys welcome back to the Optin Influencers. आज की अपडेट में हम बात करेंगे bitcoin के ईयरली कैंडल्स को लेकर, थ्री मंथ कैंडल्स को लेकर, और क्या लग रहा है bitcoin का सिनेरियो क्या है, वो सब के बारे में बात तो करेंगे ही। सबसे पहले हम बात करेंगे एस एन पी की। तो एस एन पी को देखें उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप पहली बार चैनल पे आओ तो इस चैनल पर हम डेली यहाँ पर आपको क्रिप्टो की अपडेट देने की कोशिश करते हैं। कल दो दिन मेरी लीव थी, लेकिन अभी से आप नोटिस करोगे कि हमारी हर दिन एक वीडियो तो मिनिमम आती है, और ये किस्सा, ये सिलसिला हमारा पिछले एक डेढ़ साल से चलता आ रहा है। And we have completed around 900 plus videos on this channel and आपको डेली अपडेट्स मिलती ही मिलती हैं। तो अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो कुछ आपको मिले ना मिले, आपको क्रिप्टो का जायज़ा होगा, आपको पता होगा मार्केट जा कहाँ रही है। सबसे पहले हम बात करते हैं एस एंड पी इंडेक्स की। जिन्हें नहीं पता एस एंड पी क्या होता है, एस एंड पी यहाँ पर हमारा जो 500 कंपनीज़ का जो मार्केट कैप है उसको लेकर एक इंडेक्स बनाया जाता है, जो कि यूएस की मार्केट में यूज़ होता है, पर अफेक्ट करता है पूरे ग्लोबली, ठीक है, तो ग्लोबल मार्केट्स को। अब एस एंड पी की बात मैंने आपको बताई थी कि ये अच्छा खासा हमारे हायर हाई बना के ऊपर की ओर जाता है और यहाँ पे से इसको रिजेक्ट करके ऊपर जाना था, ठीक, इसको मतलब कंफर्म करना था इस एरिया को जो कि 4000 का था, इसको कंफर्म नहीं करता है। और ऑब्वियसली अब इसने इस ट्रेंड लाइन को भी तोड़ दिया है, तो ट्रेंड लाइन को तोड़ने का मतलब क्या है, ट्रेंड टूटा। ट्रेंड टूटा तो अब कहाँ तक आने के चांसेस है, तीन thirty nine thousand five hundred, ठीक, सिर्फ five, thirty nine thousand five. अब अगर यहाँ से रिजेक्शन इसने नहीं मारा तो मेरे लिए यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट होगी मार्केट्स को लेकर। क्यों? अगर रिजेक्शन नहीं मारता है तो वो ये नीचे डायरेक्ट आने के चांसेस है थर्टी सेवन, थर्टी एट, और इस दोबारा इस सपोर्ट में आके फंस जाएगा, जो कि स्ट्रांगली तो है, ये सपोर्ट एरिया तो हमारा स्ट्रांग है, होल्ड करना चाहिए, बट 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 दोबारा आने का मतलब क्या हो जाएगा कि हमारे यहाँ पर एक चीज़ बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट है जो देखनी चाहिए आपको, देख आपको समझ में आनी चाहिए। वैसे तो ये एक तरह का इस तरीके का स्ट्रक्चर बन रहा है, ट्रेंड लाइन स्ट्रक्चर, जिसको आप ऐसे करके देख सकते हो। तो हमें ओवरऑल क्या चाहिए, हमें इससे अगर जो है बाउंस बैक मिलता है, इससे हमें ब्रेकआउट मिलता है ऊपर की ओर, तो अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में भी देखोगे ऐसे करके फोर आवर्स में, तो हमारा ब्रेकआउट नीचे की ओर हो रहा है। अगर आप इस ट्रेंड लाइन उस ट्रेंड लाइन को देखो और एक ट्रायंगल बना के देखो तो आपको देखेगा कि ब्रेकआउट तो यार नीचे हो गया। अगर नीचे होता है तो यार इस ब्रेकआउट का मतलब क्या है कि हमें मिनिमम इतना तो मिलना चाहिए पैंतीस सौ छत्तीस सौ तक, which is bearish, which is bearish for all kinds of markets right now. तो ये हमारा एस एन पी का मुद्दा है। अब आपको पता है एस एन पी से आप कोरिलेशन निकाल सकते हो bitcoin का। आप बताता हूँ कैसे। यार ये रफली मैंने सपोर्ट बनाया हुआ है, कोई लाइन नहीं खींची, कुछ नहीं, मैंने ड्रॉ किया था खाली दो पैरेलल लाइंस, और ये दो पैरेलल लाइंस बहुत अच्छा सपोर्ट एक्ट कर रही है। आपको, आपको लगेगा कि आप बकवास कर रहे हैं, देखो ये पैरेलल लाइन यहाँ पे भी सपोर्ट ले गई और निचला हिस्सा इसका टेस्ट हो गया अराउंड, और यहीं पर सपोर्ट लेके फिर ये ऊपर गया। तो लॉन्ग की पोजीशन जिन्हें बनानी थी भाई आराम से बनाए होंगे, आराम से, बहुत आराम से मक्खन बनाई होगी। तो जो आपकी लॉन्ग की पोजीशन है वो चल रही होगी। अभी मैं आपसे बात करना चाहूँगा यहाँ पर, हम MATIC की तो बात करेंगे ही कॉइन की, लेकिन एक और चीज़ की बात करेंगे, यूएसडीटी डोमिनेंस। ये वीकली चार्ट है यूएसडीटी के डोमिनेंस का।
और मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ वो ये है कि यार हर बार जब यूएसडीटी का डोमिनेंस पीक करता है then there is actually आप बेयर मार्केट का बॉटम गोइंग ऑन, ठीक। तो आप इस वीकली में अगर आप इन दो एरियाज को देखो, ये थे हमारे 10 मई, ये हमारे 26 जुलाई, तो उस समय हमारा जो बिटकॉइन था वो अराउंड समवेयर लाइक चल रहा था, कुछ ना कुछ अच्छा खासा चल रहा था। मैं आपको कैसे दिखाऊँ, वीकली है ना हमारा, ये वीक है, तो ये हमारा ये वाली जो हमारा बॉटम टाइप का स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ था इस जगह पर, मैंने यहाँ पर आपको दिखाया कि मई से लेकर जून जुलाई तक हमारा जो यूएसडीटी है उस समय पीक कर रहा था, अगर हम सिर्फ उस समय के टाइम फ्रेम को लेंगे। लेकिन उसके बाद नीचे आता है यूएसडीटी, जब ये नीचे आता है हमारा तो यूएसडीटी का डोमिनेंस दैट मीन्स कि लोगों के पास स्टेबल कम बचे हैं, और स्टेबल कम रख रहे हैं तो मतलब यहाँ पर जो कॉइन्स में इन्वेस्टेड है, कॉइन्स में इन्वेस्टेड है तो मतलब मार्केट कैप बढ़ेगा, मार्केट कैप बढ़ेगा तो मतलब जो कॉइन है या फिर क्रिप्टो मार्केट कैप है वो टोटली बढ़ती है हमारी। यहाँ से देखो जुलाई 2021 से लेकर 15 नवंबर 2021 तक हमारी मार्केट उठती रही, और यहीं पर अगर हम बात करें जुलाई से लेकर नवंबर तक हमारी यहाँ पर, यहाँ पर ये मार्केट कैप यूएसडीटी का गिरता रहा, ये देखो यहाँ तक आया। तो ये कोरिलेशन जो है ये आपका यहाँ पर भी वर्क कर रहा था, ठीक, यही सेम चीज़ आपकी यहाँ भी वर्क कर रही थी और यही चीज़ आपकी यहाँ भी वर्क कर रही है। तो इस कोरिलेशन से आप समझते क्या हो, समझते ये कि इस बार भी एक और बार यहाँ पर कोरिलेशन में यूएसडीटी की डोमिनेंस ने पीक मारा था रिसेंटली। और जनरली आप देखोगे कि दो वीक्स तो आपको ऊपर की ओर देखने को मिलती है, पहला वीक ये, दूसरा वीक ये। तो क्या इसका ये मतलब है कि कहीं ना कहीं हम बेयर मार्केट के बॉटम के अराउंड हैं? Of course I agree, I agree to this, definitely I think कि हम बेयर मार्केट के बॉटम के बहुत ज़्यादा पास हैं। मेरे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो इस बेयर मार्केट के थे। पहला 20 के, दूसरा मैं देखता हूँ 16,000 के अराउंड, तीसरा देखता हूँ चौदह हज़ार के अराउंड, और लास्टली मैं देखता हूँ 12 या 10,000 में से कोई एक, ठीक। तो इनमें से कोई जो लेवल्स हैं जो नीचे के अब हमारे पास बचते हैं वो बचते हैं हमारे यहाँ पर 14,000 का लेवल बचता है हमारे पास, ठीक, कि 14,000 नीचे की ओर हो सकता है, हमारा 12 वाला हो सकता है और 10 वाला हो सकता है। ये ऐसे इवन नंबर्स आपको लग रहे होंगे, पर जिनमें मेरी सबसे ज़्यादा बेट है कि यार मुझे लगता है कि 70% 14,000 वाला तो बिटकॉइन को रिटेस्ट करना ही करना चाहिए। अब इतना आ गए हैं तो हम 14,000 तक बिटकॉइन को लेके जाएं, वहाँ से रिटेस्ट मारे तब अच्छी चीज़ होगी। 12 पे मेरा उतना वो जो है कन्विक्शन नहीं है, 10% ही मानो, लेकिन अगर हम 14 को तोड़ देते हैं तो 10 पे मैं ज़्यादा मांगता हूँ, तो बाकी का 20% मेरा भरोसा 10 पे होगा रेदर देन 12। तो मैं 14 मानूंगा, या 14 नहीं आता है तो हम डायरेक्ट 10 का मान के चलेंगे। तो इस तरह की जो है मेरी थिंकिंग है इस बेयर मार्केट को लेकर। और कुछ लोग ये कह रहे हैं यार ELON MUSK का ट्वीट आया कि अब भाई RECESSION जो है 2024 के क्वार्टर टू तक रहेगा। तो एक छोटी सी बात समझो यार, वो RECESSION की बात कर रहे हैं, ठीक, RECESSION की यार समझो, ठीक। और बिटकॉइन ने हाल फिलहाल में एस एंड पी से के कोरिलेशन में वर्क नहीं किया। हाँ मालूम है कि ग्लोबल मार्केट इफेक्ट होती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है ना ये, ये ज़रूरी नहीं है ना। बिटकॉइन का बुल मार्केट जो है तब भी आ सकता है जब हमारा यहाँ पर देखो कोविड लॉकडाउन में जब मार्केट गिरी थी ओवरऑल, यहाँ पर हमारी कहाँ गिरी थी 2020 में। लेट्स सी, इसको थोड़ा वापस करते हैं। तो अगर हम यहाँ पर 2020 की यहाँ पर मार्केट देखें अराउंड ये वाला जो हमारा क्रैश आया था, तो वीकली में अगले ही वीक में ये ऊपर जाने लगा था, ठीक। 16 मार्च को जब यहाँ पर लॉकडाउन्स लग रहे थे कंट्रीज़ में, तरह तरह की चीज़ें हो रही थी, बिटकॉइन भाई साहब हमारे ऊपर जा रहे थे, ठीक। कितना ऊपर गए जनवरी 2021 तक, ये ऊपर ही जाते रहे 2020 से 2021, और ये ऊपर ही गए, ये ऊपर ही गए। चीज़ मैं बोल रहा हूँ कि यार यहाँ पर अगर जो है पीक, यहाँ पर अगर बॉटम मारता है बिटकॉइन तो ज़रूरी नहीं है कि बिटकॉइन का बॉटम भी और एस एंड पी का बॉटम दोनों साथ ही साथ चलें, ऐसा नहीं है। हाँ, लेकिन जब भी कोई ब्लैक स्वान इवेंट आता है या फिर कोई ऐसी बीमारी फैलती, कोई एपिडेमिक फैलता है, तो यार ओवरऑल इफेक्ट पड़ता है, सारी मार्केट्स में पड़ता है, बट वो इफेक्ट टेम्परेरी होता है। आप इसमें देख सकते हो इस सिचुएशन में, ठीक। अब RECESSION क्या है, धीरे धीरे वाला इफेक्ट है। अब धीरे धीरे वाले इफेक्ट में बिटकॉइन पे इफेक्ट तो पड़ेगा, ठीक, नो डाउट पड़ेगा, लेकिन भाई बात यह है कि जिस तरह से मार्केट्स और ग्लोबल जब रिकवर करेंगी तो हमारा बिटकॉइन उससे ज़्यादा तेज़ी से रिकवर करेगा, क्योंकि आपको पता है वॉलेटिलिटी बिटकॉइन में ज़्यादा है। तो मेरे ख्याल से जल्दी जो है अभी ये सब RECESSION वगैरह ख़त्म होने वाला है। मेरे ख्याल से अगले साल के क्वार्टर वन में हमारा हो सकता है कि हमें एंडिंग जो क्लाइमैक्स है वो देखने को मिले RECESSION के, और हम 2023 के एंडिंग तक RECESSION को पूरी तरह से मतलब आ, उसकी ग्रोथ हम वापस से ले आए फिर से, और फिर से ऊपर उठना चालू कर दें। ये मुझे लगता है पर्सनली मेरा ओपिनियन है। और ये ओपिनियन किस बेसिस पे यार, इस बेसिस पे क्योंकि देखो ठंडा पड़ रहा है माहौल, ठीक। अब कोविड से हमें इफेक्ट हुए 2020 से 2022 तक हो गए ऑलरेडी। अब अगर 2023 भी होता है तो तीन साल एट मैक्स हमारा हो जाएगा। उसके जो हमारे जो पीछे के जो इफेक्ट्स हैं उनको हम पीछे छोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे। 2024 तक हमें लगता है बूम बहुत अच्छा आ जाएगा, सारी मार्केट्स यहाँ पर ऑल टाइम हाई को ब्रेक करेंगी। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अच्छा, ये बिटकॉइन का चार्ट आपके सामने जो खुला है ये मैंने आपसे डिस्कस किया होता बहुत पहले, लेकिन मैं बात करना चाहूँगा इस चार्ट की। ये है बिटकॉइन का वो चार्ट जो मुझे आपसे डिस्कस करना था। इस चार्ट में मैंने आपको दो एरोज बता के दिए थे कि इस एरिया से पार्टिकुलर बिटकॉइन कहाँ जा सकता है। मैंने आपको ये ऊपर का एरिया दिया था सत्रह हज़ार चार सौ और हम गए थे अराउंड सत्रह हज़ार तीन सौ चालीस डॉलर्स के अराउंड साठ डॉलर से पीछे भले आप रह गए हो, मेरे ख्याल से अभी ऊपर हो सकता है। दूसरा एरिया मैंने आपको ये बताया था, मेरा जो बेट है वो पर्सनली इधर अभी भी ज़्यादा लगा हुआ है कि ये नीचे आ सकता है, ठीक। अगर यहाँ पर वॉल्यूम नहीं अच्छी मिलती, या फिर हो सकता है जो मेरा ऊपर का जो मेरा आपको बेट बताया था वो या तो ये रेक्टेंगल काम आएगा या ये रेक्टेंगल काम आएगा, दोनों रेक्टेंगल की तरफ मैग्नेट की तरफ काम करेगा और बिटकॉइन को खींचने की कोशिश करेगा। बात कर लेते हैं MATIC कॉइन की। MATIC का 90 सेंट्स 91 सेंट्स अराउंड चल रहा है प्राइस, और इस MATIC के कॉइन में जो मैंने आपको बिहेवियर बताया था वो यही बताया था कि इस एरिया के अराउंड, येलो वाले बैंड के अराउंड ये करेगा टाइम स्पेंड, क्योंकि इसने ऊपर से जाकर कंफर्मेशन तो दिया नहीं हमें, तो हम इसको थोड़ा और आगे बढ़ा लेते हैं इस चीज़ को, और जब ये करेगा कंफर्मेशन तब हम इसको वेट करेंगे कि ये ऊपर 1.1 की ओर कब जाता है। फिलहाल अभी ये टाइम स्पेंड करेगा इसी एरिया के अराउंड, इसी रेंज में फंसा रहेगा, जो ऐसा एज यूजुअल MATIC करता ही है। तो इसमें कुछ खास अपडेट नहीं है, बट आप क्या कर सकते हो, लॉन्ग पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन जो भी आपको लेनी है एसएल के साथ लेना दोनों साइड में, क्योंकि एरिया है स्मार्ट, स्मार्ट लेवल है स्मार्ट वाला जो हिस्टोरिकली बहुत अच्छा रहा है, इसलिए मैं आपसे बोलूँगा कि भाई संभल के ट्रेड लेना, एसएल दोनों साइड में लगाना। बिटकॉइन भी एक अच्छी जगह पर फंसा हुआ है तो आपको उससे भी केयरफुल रहना चाहिए। This was, that was my update for bitcoin and S and P and Matic. अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। और मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊंगा, ये हमारा थ्री मंथ का अगर हम चार्ट देखें तो बिटकॉइन के मंथली सपोर्ट एक अच्छा वाला हमारा चौदह के पे है, जो और एग्जैक्टली मेरी थ्योरी के साथ बनता है, जो कि तेरह पॉइंट नौ की थ्योरी है जो मेरी कहती है कि बिटकॉइन का बॉटम हो सकता है। And that's what I am looking forward to. Let's see what you all think, नीचे कमेंट करके बताना।